हाई फिरंट्स आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं कि कंटेक्टर वेज करने के बाद क्या-क्या सवधानी रखनी चाहिए हमारे लोकों में कितने कंप्रेशर कंटेक्टर है और कितने कंटेक्टर माइक्सिमम वेज कर सकते हैं और ब्लोवर कंटेक्टर कितने हैं और आप ब्लोवर कंटेक्टर को वेज करते हैं तो क्या-क्या सवधानी रखनी चाहिए हमारे यूट्यूब चैनल कुश्वाहजी रेलवे को सब्सक्राइब करें ऐसे वीडियो के लिए तो आए वीडियो को देरी ना करते हुए वीडियो को सटार्ट करते हैं हमारे लोको में कांटेक्टर पैनल में तीन cp कांटेक्टर है जो कि c101 और c102 और c103 यानि कि cp का कंटेक्टर cp1 cp2 और cp3 है तो इसमें माइक्सिमम टू कंटेक्टर ही वेज कर सकते हैं कोई भी दो कंटेक्टर वेज कर सकते हैं जब कंटेक्टर प्लोज नहीं हो रहा है तो दो कंटेक्टर वेज करने से हमारे लोकों में प्रेसर ब्रावर मेंटेन होता रहेगा और आप गारी काम कर सकते हैं लेकिन यदि कोई भी कंटेक्टर विज कर रहा है तो पहले मालुम कर लेना जरूरी है कि हमारे लोकों का SS2 बरावर काम कर रहा है या नहीं SS2 का सेटिंग 10.5 केजी पर 30 cm2 होता है क्योंकि हमेशा लोडिंग होते रहेगा कमप्रेसर बरावर चलते रहता है इसलिए SS2 का वार्किंग जरूरी है क्योंकि हमारे लोकों में एमर प्रेसर आर्ट से सारे 9 केजी होना चाहिए 8 केजी 35 cm2 to 9.5 केजी 35 cm2 होना चाहिए लेकिन कमप्रेसर बरावर कलता रहता है इसलिए हम CDC के drain clock को थोड़ा सा open करेंगे और यह सुनिचित करेंगे कि हमारे लोकों में MR pressure 8 से 9 kg पर 30 cm2 है और wage करने के साथ साथ motor का working भी चेक कर लेंगे अब मालूम करते हैं हमारे contactor panel में blower contactor कितने हैं तो हमारे लोकों में 3 blower contactors है C107, C105 and C106 तो इसमें यह blower contactors में कोई एक अगर contactor wage करते हैं तो इससे संबंधि स्विच को 3 position में रखना ज़रूरी है यदि इसके स्विच को 3 position में नहीं रखते हैं तो CDC problem आएगा यह से माल लिजे कि C107 contactor को wage कर रहे हैं तो इसका संबंधित switch है HVRH यानि कि MVRH motor का switch HVRH है तो इसके switch का position 3 में करेंगे नहीं तो ICT जो problem आएगा यदि C105 contactor wage करना है तो इसका switch है HVMT1 MVMT1 का switch है HVMT1 इसके switch का position हम 3 में करेंगे यदि C106 contactor close नहीं हो रहा है तो इसका switch है HVMT2 यानि MVMT2 का contactor close नहीं हो रहा है तो इसके switch को हम 3 में करेंगे कोई भी switch का position change करते हैं तो उसके बाद हम इसके motor का working चेक करेंगे क्योंकि उस समय relay bypass हो जाता है 3 position में इसलिए motor का working बार बार बीच बीच में 10 या 15 मिनर पे चेक करते रहना जरूरी है इस परकार हम contactor वेज करने के बाद सवधानी रखेंगे यदि हमारी जनकारी अच्छी लगे तो वीडियो को like कीजे और चैनल को subscribe कीजे फिर मिलेंगे next वीडियो में जये हैं